नमस्कार साथियों, आज हम लोग ऐसे ब्रिटिश भारतीय उपन्यासकार और निबंधकार के बारे में बात करेंगे जो आप देखते हैं कि हमेशा विवाद में बना रहता है। और अभी हाल ही में न्यूयॉर्क में इन पर आप देखिए हमला भी हुआ है और आपकी स्क्रीन के सामने कुछ पिक्चर आप लोग देख रहे होंगे और मुझे लगता है कि आप में से बहुत सारे लोगों ने इनका नाम भी सुना होगा, इन्हें जानते भी होंगे आप लोग। और आप देखिए अपनी लव लाइफ यानी कि पर्सनल लाइफ को लेकर भी काफ़ी चर्चा में रहते हैं। इन्होंने चार शादियां की हुई है, तो इस कारण भी आप देखिए कई बार ये चर्चा में बने रहते हैं। और अभी आप देखिए कि ये ब्रिटिश नागरिकता हासिल कर चुके हैं और अभी न्यूयॉर्क में रह रहे हैं, यानी कि अमेरिका में रह रहे हैं। वहीं इन पर हमला हुआ है। तो इसके इनके बारे में हम लोग एक सामान्य जानकारी देखेंगे, जानेंगे इनके विवादों के कारण क्या है, उस पर भी बात करेंगे। और इनका नाम है सलमान रुश्दी, ठीक है। अगर हम लोग सलमान रुश्दी का पूरा नाम देखें तो अहमद सलमान रुश्दी इनका पूरा नाम है। और आपको बता दूं कि इनके नाम के आगे सलमान कैसे जुड़ा, रुश्दी। तो सलमान रुश्दी के नाम के आगे रुश्दी क्यों जुड़ा? दरअसल इनका नाम दुनिया के बहुत बड़े फिलोसफिकर इब्न रुश्दी के नाम पर रखा गया है। इनका जन्म 19 जून 1947 को एक भारतीय कश्मीरी मुस्लिम परिवार में मुंबई में हुआ था। यानी कि इनका जन्म उस समय हुआ था जब आप देखिए कि हमारा भारत आज़ाद नहीं हुआ था। आप सभी जानते हैं कि 15 अगस्त 1947 को हमें आज़ादी मिली थी। और मुंबई की बात करें तो महाराष्ट्र में पड़ता है और महाराष्ट्र की अब मुंबई है राजधानी, ठीक है, तो इसी की बात हो रही है। और अगर हम लोग सलमान रुश्दी के इनका सलमान रुश्दी के पिता का नाम अनीस अहमद रुश्दी और रुश्दी बम्बई में ही पले पड़े हुए हैं। उन्होंने दक्षिण बॉम्बे के किले में कैथेड्रल और जॉन कॉनन स्कूल में शिक्षा प्राप्त की है और भारत से इंग्लैंड जाने के बाद वारविकशायर में रग्बी स्कूल और फिर किंग्स कॉलेज कैम्ब्रिज से उन्होंने ग्रेजुएशन की पढ़ाई की हुई है। और 1964 में आप देखेंगे रुश्दी ने ब्रिटिश नागरिकता ले ली है। वह एक ब्रिटिश भारतीय राइटर है, क्या है, राइटर है। और इनकी अगर हम लोग चार शादियों की कहानी बात करें तो आप देखेंगे सलमान रुश्दी ने चार शादियां की हैं। उनकी पहली पत्नी क्लेरिसा लुआर्ड से 1976 से 1987 तक इनकी शादी चली। दूसरी पत्नी अमेरिका उपन्यासकार मैरी मैरियन विगिन्स से थी और जिनसे उनकी शादी 1988 से लेकर उन्नीस सौ तिरानवे तक चली, फिर तलाक हो गया। और सलमान रुश्दी तीसरी शादी उन्नीस सौ संतानवे से 2004 तक चली और उनकी तीसरी पत्नी का नाम एलिजाबेथ था।
और आप देखें कि साल 2004 में उन्होंने एक भारतीय अमेरिकी अभिनेत्री मॉडल और अमेरिकी reality television show Top Chef की होस्ट पद्मा लक्ष्मी से शादी की थी। ये शादी आप देखिए 2 जुलाई 2007 तक चली। तो इनकी काफ़ी रंगीन आप देखिए लाइफ है। और सेट सैटेनिक वर्सेस किताब को लेकर ये काफ़ी विवादों में रहे। The satanic verses of midnight children जैसी किताबें लिखकर चर्चा में आए रुश्दी को बुकर पुरस्कार से भी सम्मानित किया जा चुका है। और सैटेनिक वर्सेस के लिए उन्हें ईरान के सर्वोच्च धार्मिक नेता अयातुल्ला रोहुल्ला और खोमेनी के फतवे का सामना भी करना पड़ा। आप देखते हैं कि कई बार मुस्लिमों में क्या रहता है कि कुछ कुछ बोल रहा है तो उसके खिलाफ फतवा भी जारी कर देते हैं। रुश्दी अपने उपन्यास the satanic satanic versus के लिए लोकप्रिय रूप से जाने जाते हैं, जिसमें दुनिया भर के मुस्लिम समुदाय को हिंसात्मक हिंसात्मक प्रतिक्रियाओं के लिए उकसाया था। और रुश्दी ने कई किताबें लिखी जिसमें the Jaguar Smile, the Moor's last sigh, the ground beneath her feet और शालीमार the clown शामिल हैं इसमें। और भारत में जो आप देखिए धार्मिक कट्टरता फैलती थी उसकी भी आलोचना इन्होंने की थी। सलमान रुश्दी के नॉवेल पर बैन, ये सलमान रुश्दी का चौथा नॉवेल the satanic versus है। यह नॉवेल भारत और भारत के साथ दुनिया के कई देशों में बैन है। इस नॉवेल का फिक्शन आप देखिए 1988 में किया गया था, जो बहुत विवादों में रहा था। इसके लिए रूसी रुश्दी पर पैगंबर मोहम्मद साहब के अपमान का आरोप भी लगाया गया था। और इस किताब में विवादित मुस्लिम परंपरा के बारे में रुश्दी ने अपनी किताब में खुलकर लिखा है। और सलमान रुश्दी का नाता हमेशा से आप देखिए कि विवादों में रहा है और इन पर कई बार हमले भी हो चुके हैं। साहित्यकार बनने से पहले रुश्दी एड एजेंसियों में कॉपीराइटर का भी काम कर चुके हैं। इनके और उपन्यास देख लीजिए, अस्मिता, सच, आतंक, झूठ पर अंतिम, ये उपन्यासकार हैं उनके। सलमान रुश्दी ने गोल्डन हाउस नाम का उपन्यास भी लिखा है, जिसमें बराक ओबामा के राष्ट्रपति बनने से लेकर ट्रंप के राष्ट्रपति बनने तक एक युवा अमेरिकी फिल्मकार की कहानी है। और इसके प्रकाशन में पहले रुश्दी ने कहा था, अस्मिता, सच और आतंक और झूठ पर उनका अंतिम उपन्यास होगा ये। शैतानी आयतें के लेखक रुश्दी पर अभी भी 40 लाख डॉलर का इनाम रखा हुआ है कई मुस्लिम आप देखिए देशों ने। पिछले सालों साल ईरान और पश्चिम के बीच रिश्तों के सामान्य होने के बावजूद इनाम की रकम बढ़ा दी गई थी। रुश्दी बारह साल तक ब्रिटिश एजेंटों की सुरक्षा में रहे और 21वीं सदी में प्रवेश करने के साथ ही रुश्दी ब्रिटेन छोड़कर अमेरिका चले गए। 2002 से वे बिना किसी सुरक्षा के रहते हैं और सुरक्षाकर्मी उनके साथ तभी नजर आते हैं जब वह किसी सार्वजनिक कार्यक्रम में होते हैं। तो आप कह सकते हैं कि ये कैसे पावरफुल व्यक्ति हैं। ब्रिटिश महारानी ने इन्हें सर की उपाधि भी उपाधि से नवाजा था। सलमान रुश्दी को साल 2007 में ब्रिटिश महारानी ने सर की उपाधि से सम्मानित किया था और साहित्य जगत की सेवा के लिए उन्हें ब्रिटेन की महारानी एलिजाबेथ ने कैंपिनियन ऑफ ऑनर से नवाजा है। इन्हें और कुछ भी पुरस्कार मिले हुए हैं। उन्नीस सौ छियानवे यूरोपीय संघ के अरिस्टियन पुरस्कार से सम्मानित किया जा चुका है। उन्नीस सौ छियानवे में ग्रेट ब्रिटेन और जर्मनी दोनों में वर्ष का लेखक चुना गया था इन्हें। उन्नीस सौ इकहत्तर में उनके दूसरे उपन्यास चिल्ड्रन ऑफ मिडनाइट के लिए बुकर पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। बुकर के बीच सर्वश्रेष्ठ उपन्यास के लिए बुकर ऑफ बुकर्स से भी सम्मानित किए जा चुके हैं। फैक्शन पुरस्कार विजेता भी हैं, पच्चीसवीं वर्षगांठ पर सम्मानित किया गया इन्हें। Commander de la Ordre des Arts and des Lettres France से सम्मानित भी किए जा चुके हैं। दो हज़ार दस में आप देखेंगे गोल्डन फेदर अवार्ड भी इन्होंने जीता हुआ है। तो ये कहानी है, एक शॉर्ट स्टोरी है सलमान रुश्दी की, ठीक है। और बताइए किसी के बारे में बात करनी हो तो, वैसे जो भी चर्चा में रहता है देश दुनिया में हम लोग बात करते रहते हैं।